तो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल कॉमिक्स का खजाना में। और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सर्वनायक Sarvadaman कॉमिक, जो Sarvanayak series की दूसरी कॉमिक है। इधर आप इसका कवर पेज देख सकते हैं, यहाँ पर Nagraj का लोगो, Super commando dhruv का और परमाणु का लोगो है। और यह सर्वनायक वर्ष 2014 में पब्लिश हुई और यह मल्टी स्टारर विशेष अंक है। प्रस्तावन, मुर्दों का मसीहा, ईरी की गुफा। उनके आगमन से पापात्माओं की शक्तियां बढ़ रही है, मैं महसूस कर सकता हूँ। अनर्थ हो जाएगा महागुरु, अनर्थ। अब तक पृथ्वी पर मानवों की सद ऊर्जा को सोखकर पूरी पृथ्वी पर सुरक्षा कवच बनाने वाला कटाह धूमिल पड़ रहा है। कटाह से निकलने वाली ऊर्जा ही मृत्युलोक और नर्क के मध्य पाप श्रेत में झूल रही उन पापात्माओं को रोकने का कार्य करती है, जो कि पृथ्वी को भी पाप क्षेत्र बनाना चाहती है। क्या धमाका? कैसा? कोई महापाप आत्मा मृत्यु लोक में प्रवेश करने की कोशिश कर रही है। संभव नहीं है महागुरु। मृत्यु लोक को गार्डियन जैकब के रहते यह संभव नहीं। मैं सिर्फ एक बार कहूँगा, इसे पहली और आखिरी चेतावनी समझना। जहाँ से आया है वहीं वापस लौट जा। मैं नहीं कर मैं नहीं कर पा रहा हूँ शुद्ध प्रेत कि तेरी मूर्खता पर हंसूं या तुझ पर तरस खाऊं। सधम तो खुद पाप का अवतार है, भला मृत्युलोक का अदना सा प्रेत क्या बिगाड़ लेगा मेरा। यह अदना सा प्रेत भले ही तेरा कुछ ना बिगाड़ पाए, पर यह क्रॉस तुझे सुधार देगा। इस क्रॉस में बड़ी पाप शक्ति को भी खुद में खींचकर नष्ट करने की क्षमता है। देखना है कि तू और तेरी पाप शक्तियां कितने सेकंड टिकते हैं इसके आगे। आ! इसे मामूली प्रेत समझकर गलती कर दी मैंने। कोई साधारण प्रेत सत्य ऊर्जा से निर्मित इस क्रॉस को धारण नहीं कर सकता। उफ, यह क्रॉस तो मुझे जलाए दे रहा है। अगर इसे खुद से अलग नहीं किया तो वाकई चंद पलों में मेरा अस्तित्व मिट जाएगा। पर खुद को अलग कैसे करूं? अभी तो सूर्य की प्रचंड ताप अग्नि वाली सतह से ही बड़े मुश्किल से छूटा था मैं, जहां इस त्रिमुंड समेत Nagraj ध्रुव और उनके साथियों ने मुझे धोखे से पहुंचा दिया था। सूर्य की सतह तो मेरे अस्तित्व का सर्वनाश ही कर देती, पर भला हो इस त्रिमुंड का जिसने मेरे चारों ओर पाप कवच बनाकर सूर्य की विनाशकारी किरणों को मुझ तक पहुंचने से रोक दिया।
यदि यह त्रिमुंड स्वयं महादेव के सर्वश्रेष्ठ तीन गणों की सम्मिलित पाप शक्ति का धारक नहीं होता तो सूर्य का तेज इसे नष्ट, इसे भी नष्ट कर देता। त्रिमुंड की पाप ऊर्जा ने मुझ पर सूर्य के तेज से तो सुरक्षित कर दिया, परंतु इनसे इतनी पाप शक्ति नहीं थी कि मुझे वहां से निकालकर पृथ्वी तक पहुंचा सके। त्रिमुंड की पाप ऊर्जा शीघ्र ही समाप्त हो जानी थी। उसके बाद मेरा विनाश निश्चित था। पल प्रति पल अपनी ओर बढ़ती मौत की प्रतीक्षा कर रहा था मैं कि अचानक किसी अज्ञात शक्ति ने सूर्य की सतह पर यह आयाम द्वार खोला। हे शैतान, मुझे तो अपनी किस्मत पर विश्वास ही नहीं हो रहा। यह आयाम द्वार तो मृत्यु लोक की ओर खुल रहा है। जाने कौन था वो अज्ञात मददगार जिसने मुझे सूर्य की सतह से बचाया। पर अब सवाल यह है कि मैं खुद को कैसे इस प्रेत से बचाऊं। एक रास्ता है, बंद होते आयाम द्वार के पार सूर्य की सतह। मृत्युलोक में प्रवेश करने पर त्रिमुंड की शक्ति इतनी तो बढ़ ही चुकी थी कि उसकी बंद होते आयाम द्वार से सूर्य की प्रचंड ज्वाला शक्ति को खींचकर इस प्रेत पर प्रक्षेपित कर सके। आ! प्र, प्र, पवित्र क्रॉस के होते कोई भी पाप शक्ति का वार मुझे शीत नहीं पहुंचा सकता। फिर इसके वार से निकलती लपटे कैसे जला रही है मुझे? क्योंकि यह पाप शक्ति का वार नहीं, त्रिमुंड ने सिर्फ सूर्य की अग्नि तुझ पर प्रक्षेपित की है। हा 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 हा, मुझे हो गया, मुक्त हो गया मैं तेरे क्रॉस की शक्ति से। पर तू इन लपटों से तभी मुक्त हो पाएगा जब ये तेरा प्रेत अस्तित्व पूरी तरह नष्ट कर चुकी होगी। आ! जैकब के कंठ से उबलती चीखें किसी के हृदय को चीरती चली जा रही थी। मेरे प्रेत अंकल मुश्किल में हैं, मुझे उनकी मदद करनी होगी। ठहरो बेबी, सदम खुद पाप का अवतार है, उसकी पाप शक्तियों का सामना तुम नहीं कर सकती। अपने प्रेत अंकल को यूं तड़पते हुए भी नहीं देख सकती मैं। और फिर आपने मुझे अपनी समस्त तंत्र शक्तियों का ज्ञान दिया है ईरी बाबा, मैं इस सदम का मुकाबला कर सकती हूँ। मेरा कहा मान मेरी बच्ची, तू तो क्या इस मुसीबत का मुकाबला कोई भी जिंदा इंसान नहीं कर सकता। इसे सिर्फ मुर्दा का मसीहा ही रोक सकता है। तुम ऐसा नहीं कर सकते ईरी, तुम्हें पता है कि वो आत्मा पाप शक्ति आत्मा शापित है। अगर मुर्दा दोबारा जिंदा हुआ तो कहर बरपेगा दुनिया पर। दुनिया पर कहर तो बरप ही रहा है महागुरु। अब इसे रोकना है तो उस शापित लाश को बरसों बाद दोबारा जिंदा करना होगा।
सदम को सिर्फ यह शापित मुर्दा ही रोक सकता है। मुझे यह करना ही होगा महागुरु। मुर्दे की प्रलयंकारी आत्मा इस मशक में कैद की थी मैंने, ताकि मुर्दा कभी मौत ना फैला सके। मगर यदि आज इस मुर्दे को आजाद नहीं किया तो पाप शक्ति इंसानों की दुनिया में मौत का तांडव खेलेगी। नहीं इरी रुक। उफ, crow crow crow, when the night is dark and scary. उफ, यह मनहूस क्रो संगीत ऐसा लगता है जैसे यह दिमाग के भीतर बज रहा है। Crow crow crow, do not fear, wipe your tears. यह मनहूस शापित संगीत दिमाग के भीतर ही बजता है बेबी। यह संकेत है कि वर्षों बाद कब्र फाड़ कर आ रहा है। Crow crow crow, here comes papa fairy. मुर्दों का मसीहा। पूर्वसार। पाषाण राक्षसों के रूप में धरती के प्रत्येक युग में मानवा मानवता पे मंडराता है भयानक खतरा। सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग के सभी महानायक महानायकों का एक रहस्यमय महाशक्ति युगम ने कर लिया है हरण और उनके बांट दिया है दो दलों में। एक दल है में है सतयुग, त्रेता युग और द्वापर युग के महानायक और दूसरे दल में है सिर्फ कलयुग के महानायक। दोनों दलों के महायोद्धा के बीच होगी अनूठी प्रतिस्पर्धाएं और जो भी दल जीतेगा उसकी उसका ही युग ब्रह्मांड के अस्तित्व में रहेगा। दूसरे दल का युग हमेशा के लिए मिटा दिया जाएगा। सर्वनायक प्रतियोगिताओं को आरंभ हुआ चयन प्रतियोगिता से, जिसमें आमने सामने है नाग सम्राट Nagraj और महाबली भोकाल। यहाँ तक आपने पढ़ा पूर्व प्रकाशित कॉमिक युगांधर आधार खंड व सर्वयुगम प्रथम खंड में। अब आप आगे पढ़िए। Nagraj ने भोकाल को सप्त सूर्य पर पहली पटखनी दे दी। हुर्रे! पता था कि खाता नाग सम्राट Nagraj का ही खुलेगा। पटखनी के वेग से सप्त सूर्य बाकी छह सूर्यों की परिधि के निकट आ रहा है। वाह Nagraj, क्या जबरदस्त रेसलिंग मूव था। प्रतिद्वंदी को कुछ सोचने समझने का मौका ही नहीं मिला। लगता नहीं कि Nagraj के आगे भोकाल अधिक देर तक टिक पाएगा। पहला दांव Nagraj के नाम रहा। चिंतित न हो अश्व श्रेष्ठ, एक दांव में मेली पराजय मिली पराजय का अर्थ यह नहीं कि हम युद्ध में पराजित हो गए। योद्धा सही कह रहा है, महाबली भोकाल को पराजित करना इतना सरल नहीं। जबरदस्त शक्ति का स्वामी है Nagraj.
हूँ, इसे कितनी मुश्किल से एक बार पटका है, बस मैं ही जानता हूँ। भोकाल से अधिक सधे हुए प्रतिद्वंदी से आज तक मेरा सामना नहीं हुआ। इसे दोबारा पटकनी दे पाना आसान नहीं। इसको इसकी जकड़ से बचकर रहना होगा मुझे, अन्यथा परिणाम पूर्व की भांति ही होगा। इसमें गजब की फुर्ती है और गजब की शक्ति भी। इससे पूर्व की इसे संभलने का अवसर मिले, इसे पटकनी देनी होगी। बड़ा आँख और यह किया महाबली भोकाल ने हिसाब बराबर। हुर्रे! युगम धरित्री अस्य। अभी तो खेल में आनंद आना शुरू हुआ है। देखना है कि अगला दाव किसका चलता है। उफ, एक्साइटमेंट बढ़ती ही जा रही है। मेरा कार्डियो एनालिसिस डिवाइस भी पेस मेकर की बीट रेट एग्रीवेटेड शो कर रहा है। हम्म, इंसानी भाषा में इसका मतलब मैं एक्साइटेड हूँ। तुम किसी चिंता में डूबे हुए हुए हो ध्रुव? आ, कुछ भी नहीं, बस सोच रहा था कि इस टॉस मैच का रिजल्ट किसके हक में होगा। इससे इसमें टेंशन लेने की क्या बात है, यकीनन हमारा Nagraj ही जीतेगा। यह तो मैं नहीं जानता, मुझे Nagraj को यह राउंड जीतने से रोकना होगा। तुम बाकियों की तरह इस द्वंद्व को लेकर खासे उत्साहित प्रतीत नहीं हो रहे। उत्साह का प्रदर्शन सदैव वानरों की भांति उछल कूद कर के किया जाए यह आवश्यक नहीं। वैसे भी मैं द्वंद्व के परिणाम को लेकर उत्साहित नहीं अपितु चिंतित हूँ। क्या तुम्हें महाबली भोकाल के पराजित हो जाने का भय है? नहीं, मुझे भोकाल के विजय होने का भय है। जय बाबा गोरखनाथ, जय महागुरु भोकाल। भड़ाक भड़ाक। दोनों महानायकों के शौर्य की प्रशंसा किए बिना न रुक सकी काल मूर्तियां। वाकई ये दोनों महानायक सर्वश्रेष्ठ है, परंतु देखना यह है कि इन दोनों में श्रेष्ठ कौन है। हार मान लो महाबली, इसे जल्द ही खत्म करते हैं। समाप्त तो यह द्वंद्व अवश्य हो, होगा नाग सम्राट, परंतु तुम्हारी पराजय के पश्चात। पिछले कई घंटों से ये दोनों इसी प्रकार लड़ रहे हैं। न कोई जीतता प्रतीत हो रहा है और न कोई हारता। लगता नहीं कि इस द्वंद्व का कोई परिणाम निकलेगा। दोनों ही योद्धा एक समान शक्तिशाली है। पर अगर परिणाम नहीं निकला तो प्रथम चयन का अधिकार किसे और कैसे दिया जाएगा? परिणाम निकलेगा शक्ति और हमारे हक में ही निकलेगा। देखो, Nagraj ने भोकाल को फिर से अपनी जकड़ में ले लिया। बस यही आखिरी स्लेम और टॉस हम जीत जाएंगे। मुझे लगता है मुझे Nagraj को जीतने से पहले रोकना होगा, पर कैसे? एक ही तरीका है, शायद काम कर जाए। Nagraj, क्या तुम मुझे सुन सकते हो? अरे, यह Nagraj को क्या हुआ? यह रुक क्यों गया?
आधे क्षण के लिए भंग हुआ Nagraj का ध्यान उसे काफी महंगा पड़ने वाला था। भोकाल की विजय श्री निश्चित है अब। नहीं, भोकाल का यह द्वंद्व जीतना हमारे हित का नहीं होगा। समय और भोकाल दोनों ही अपने दाव चल चुके थे। भोकाल के उस निर्णायक प्रहार के वेग ने अपनी परिधि से हटे सप्त सूर्य को वापस अपने स्थान पर पहुंचा दिया था। उठो नाग सम्राट, द्वंद्व समाप्त हुआ। पहली जीत मुबारक हो महाबली। द्वंद्व के मध्य तुम ठिठक कर रुक गए। रुक क्यों गए थे नाग सम्राट? तुम्हें भ्रम हुआ होगा महाबली भोकाल, मैंने द्वंद्व में अपना संपूर्ण बल एकाग्रत लगाई थी। यह सब यकीनन आप दोनों महानायकों ने अपना संपूर्ण बल इस द्वंद्व में लगाया था। इससे परिणाम स्वरूप सप्त सूर्य पुनः अपनी परिधि में स्थापित हो चुका है। अब आपने पुनः कालरण लौटने का समय भी हो चुका है। यह सब ध्रुव का किया धरा है। मैंने देखा था इसे द्वंद्व के दौरान Nagraj को मानसिक संदेश भेजते। चुप क्यों हो ध्रुव, जवाब दो, क्या Doga सही कर रहा है? यह सच है, मैंने ही मानसिक संदेश से Nagraj का ध्यान भटकाया था। पर तुमने ऐसा क्यों किया? ताकि Nagraj यह टॉस मैच हार जाए। तुमने अपने ही दल के गणनायक को पराजित कर दिया। दिमाग खराब हो गया है इस लड़के का। एक मिनट दोस्त, अगर ध्रुव एक मिनट दोस्तों, अगर ध्रुव ने ऐसा किया है तो उसके पीछे जरूर कोई वजह होगी। मैं तिरंगा से सहमत हूँ। ध्रुव कारण ऐसा कभी नहीं करेगा। तो फिर हम वो कारण जानना चाहेंगे। पहली प्रतियोगिता खत्म होते ही आप लोगों को अपने सवालों का जवाब मिल जाएगा। उससे पहले मैं कुछ नहीं कहना चाहता। अपने कथ्य का तात्पर्य समझाने को कष्ट करे शुक्र शिष्य। आप नहीं चाहते थे कि हमारा गणनायक भोकाल यह द्वंद्व जीते, सही समझे। और शुक्राल को किसी को भी कोई स्पष्टीकरण देने की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता है शुक्राल, यदि हमारे दल का सदस्य हमारे गणनायक के हारने की कामना कर रहा है तो उससे एक विश्वासघात पर प्रश्न करने की आवश्यकता भी है और अधिकार भी। आवेश में आकर विवेक खोना एक नायक को शोभा नहीं देता। मत भूलो कि तुम्हारे भांति ही मेरा युग भी दाव पर लगा है, अन्यथा शुक्राल को उसकी इच्छा के विरुद्ध यह रोक पाना युगम के वेश का भी रोग नहीं था। और जहां तक भोकाल की पराजय का प्रश्न है, अतिशीघ्र तुम लोगों को यह प्रमाणित हो जाएगा कि मैं ऐसी कामना क्यों कर रहा था। तो दोस्तों ये वाला पार्ट यहीं तक था। अगले पार्ट के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और प्लीज़ वीडियोस को लाइक भी कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।